Hello everyone, welcome to Brahmi Academy. स्वागत है आपका mppsc prelims की इस महा सीरीज में, जहां हम टारगेट लेकर चल रहे हैं 50,000 एमसीक्यूज अलग-अलग यूनिट के, अलग-अलग टॉपिक के। आज हमारा चैप्टर रहेगा आपका कंप्यूटर मालवेयर वाला। इसके पहले भी हमने देखा था, ये आपका साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड है और इसका मैं एक लेक्चर ऑलरेडी ले चुकी हूँ, आप वो जाकर ज़रूर देखें क्योंकि वहीं से आपके बेसिक क्लियर होंगे। वायरस क्या है, मालवेयर क्या है, उसमें मैंने स्टार्टिंग के बेसिक चीज़ें बताई हैं। आज उसी का आगे नेक्स्ट हम देखने वाले हैं कि और कौन-कौन से आपके मालवेयर हैं, ये साइबर क्राइम है जो होता है। ठीक है, हमने लास्ट टाइम देखा था, अगर हम देखें कि हमने लास्ट टाइम देखा क्या था, तो हमने देखा था कि मालवेयर क्या होता है, वायरस क्या होता है, वॉर्म्स क्या होते हैं, उसके अलावा हमने देखा था ट्रोजन हॉर्स क्या होता है, और ये सारी चीज़ें मैंने बहुत अच्छे से समझाई हैं। क्वेश्चन पेपर भी मैंने आपको दिखाया है, पहले प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये जो आपका टॉपिक है कंप्यूटर सिक्योरिटी से रिलेटेड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। साइबर क्राइम या मालवेयर से रिलेटेड हर बार एक ना एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और सारे डेफिनेशन के फॉर्म में आते हैं कि अगर ऐसा होता है तो क्या कहलाता है। इसलिए मैंने ज़्यादातर क्वेश्चन उसी फॉर्म में रखे हैं जैसे पेपर में पूछे जाते हैं। ट्रोजन हॉर्स के अलावा हमने देखा था सोशल इंजीनियरिंग, ठीक है, सोशल इंजीनियरिंग देखा था, फिशिंग देखा था, फिशिंग, उसके अलावा आप था, आपका था स्पैम, स्पैम देखा था और स्टॉकिंग देखा था, स्टॉकिंग, साइबर स्टॉकिंग क्या होता है। तो ये सारी अभी बेसिक बेसिक चीजें मालवेयर से उठा के, वायरस का फुल फॉर्म क्या होता है, वॉर्म्स क्या होते हैं, ट्रोजन हॉर्स क्या है आपका, एक है आपका D O S, denial of service. फिर मैंने बताया था अगर इसी में आगे डी जुड़ जाएगा तो डिस्ट्रीब्यूटेड डिनायल ऑफ सर्विस। ये सारी चीजें क्या होती हैं, स्टॉकिंग, फिशिंग, मैंने हर चीज बड़े अच्छे से डिटेल में बताई है, आप वो जाके जरूर देखें। आज हम इसी के आगे स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या हमारे मालवेयर हैं और क्या-क्या साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड टर्म्स हैं। ठीक है, किसी बैंक के बहुत सारे ग्राहकों के खातों से छोटी-छोटी राशि निकालना किस साइबर अटैक के अंदर आता है? Withdrawal of a small, small amounts from the accounts of many customers of a bank comes under which cyber attack? आपके बहुत सारे बैंक अकाउंट में से बहुत छोटी-छोटी राशि, मान लीजिए एक रुपया निकाल रहे हैं या उससे भी कम निकाल रहे हैं ना, 50 पैसे ही निकाल रहे हैं, लेकिन बहुत ज्यादा लोगों के अकाउंट से हम निकाल रहे हैं, ये आपका कौन सा साइबर अटैक कहलाता है? Cyber hijacking, rootkit, salami attack, social engineering. याद करिएगा ये है आपका सलामी अटैक। ठीक है, सलामी अटैक, सलामी हम कितने रुपए की दे रहे हैं? बहुत छोटे छोटे, एक रुपए की, दो रुपए की सलामी दे रहे हैं, जिससे पता भी ना चले कि वो पैसे निकल रहे हैं आपके अकाउंट से। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। सोशल, आपका browser hijacking, rootkit, social engineering, ये सारी चीजें हम ऑलरेडी देख चुके हैं। ठीक है, तो आप वो जाके पी, जो आपका पहले का सेशन है आप वहां पे जाके देख सकते हैं।
नेक्स्ट हुआ आपका कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर का उपयोग करके किसी ऑडियो और वीडियो में हेरफेर करना कहलाता है। Manipulation of audio and video using computers and software is called. आज आप, आजकल आप देखते हैं कि ऑडियो वीडियो पहले क्या होता था, इमेज बस लोग कर देते थे, बॉडी किसी और की, फेस किसी और का। अब इसके अलावा क्या करने लग गए हैं, आप वीडियो ऑडियो ये सारा भी मिक्स करने लग गए हैं, आपको लगेगा ही नहीं। मतलब आप नॉर्मल भी देखेंगे इंस्टाग्राम वगैरह में तो लोग क्या करते हैं, वॉइस किसी और की और जो, जो आपका ऑडियो किसी और का, वीडियो किसी और का, है ना, ये चल रहा होता है। और अगर हम बहुत अच्छे तरीके से ये चीज़ कर दें तो वो कहलाता है आपका डीप फेक, ठीक है। बहुत डीप फेक है, मतलब आपको पता ही नहीं चलेगा कि वो उसने वो चीज़ बोली है या नहीं बोली है, या किया है कि नहीं किया है, वो इतने अच्छे तरीके से आपको वीडियो या ऑडियो बनाया जाएगा, ठीक है। लेकिन क्या रहेगा, फेक रहेगा। तो ये हो गया आपका डीप फेक। ये वर्ड जो है आपको करंट में मिलेगा बहुत बार, इसलिए ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपका आ सकता है। ऑडियो और वीडियो में जो भी हम क्या कर रहे हैं, हेर फेर कर रहे हैं, तो ये हो गया आपका डीप फेक के अंदर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। किसी उपयोगकर्ता और एप्लीकेशन के बीच शामिल होकर महत्वपूर्ण जानकारी चुरा लेना कहलाता है। Stealing important information by intervening between a user and application. याद रखिएगा, यहाँ पे एक यूजर है आपका, जो ये है, यहाँ पे यूजर है और दूसरी साइड है आपका एप्लीकेशन। मान लीजिए आप क्या कर रहे हैं, कोई वेबसाइट खोल कर रखे हैं, कुछ भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं, उसके बीच में यहाँ पे क्या चल रहा है, आदान प्रदान चल रहा है डेटा का, है ना। तो बीच में आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा अपराधी, यहाँ पे है आपका हैकर जो बैठा हुआ है और क्या कर रहा है, वो बीच में शामिल होकर महत्वपूर्ण जानकारी चुरा रहा है, बीच में जो भी ट्रांसफर हो रही है तो अपने काम की चीज निकाल रहा है। ये क्या कहलाता है, सलामी attack, man in the middle attack, logic bomb, deep fake. याद रखिएगा ये है आपका बिल्कुल इंग्लिश के नाम के साथ जाना है, मैन इन द मिडिल. ये आपका मैन है, बिल्कुल मैन इन द मिडिल, तो ये आपका अटैक भी कहलाता है man in the middle attack, ठीक है। ये याद रखिएगा। बीच में बैठ के क्या करता है, वो इन्फॉर्मेशन चोरी करता है, जैसे आपने कुछ डेटा सेंड किया या कुछ भी किया, पासवर्ड डाला, ठीक है। तो याद रखिएगा मैन इन द मिडिल मतलब यूजर और एप्लीकेशन के बीच वो इंफॉर्मेशन निकाल रहा है, ठीक है। उसके अलावा सलामी अटैक, मैंने क्या बोला, सलामी दे रहे हैं हम एक दो रुपए की, मतलब आपके बैंक अकाउंट से एक दो रुपए निकल रहे हैं बहुत सारे लोगों के अकाउंट से, वो कहलाता है आपका सलामी अटैक। लॉजिक बॉम्ब, डीप फेक, अभी डीप फेक हमने देखा, डीप फेक मतलब ऑडियो या वीडियो, इन सब में क्या करना, हेर फेर करना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
ऐसा दुर्भावनापूर्ण कोड जो पूर्व निर्धारित समय या शर्त के पूरा होने पर इस एक निश्चित काम का निष्पादन करता है कहलाता है। Malicious code that performs a certain task when a predetermined time और condition is met is called. मतलब पहले से कुछ तय हो रखा है, एक कोड डला हुआ है आपके कंप्यूटर में कि जब वो टाइम आ जाएगा या जब वो आपका ऐसा कंडीशन मेट हो जाएगी तब क्या होगा, वो आपका कोड एक्टिवेट हो जाएगा और उसको जो काम दिया होगा, काम दिया होगा कि फाइल जितनी भी है उनको करप्ट करना है तो वो करप्ट कर देगा, डेटा डिलीट करना है तो डिलीट कर देगा, ठीक है। ये क्या कहलाता है? Brute force attack, deep fake, logic bomb, Trojan horse. ये कहलाता है आपका लॉजिक बॉम्ब, ठीक है। जैसे ही एक लॉजिक मिल जाएगा कि हाँ इस लॉजिक पे हमें क्या करना है, फूटना है, तो ये हो गया आपका लॉजिक बॉम्ब। मान लीजिए जो काम कर रहे हैं, है ना, तो बॉस ने क्या बोला कि ऐसे लॉजिक बॉम्ब रख दिया कंप्यूटर में आपके कि जैसे ही आपका जो भी मतलब आप काम नहीं करोगे, कोई अदर वेबसाइट ओपन करोगे, तो जैसे ही कंडीशन मेट हुई, आपने कोई और वेबसाइट ओपन की, तो लॉजिक बॉम्ब क्या हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा और तुरंत से मैसेज चला जाएगा बॉस को, ठीक है। ये एग्जाम्पल था समझने के लिए कि मान लीजिए आपने कुछ किया और जस्ट वो मेट हो गया, जैसे ही कंडीशन वो मिल जाएगी, वो जो भी कोड को काम दिया होगा परफॉर्म करने के लिए वो करने लग जाएगा, ठीक है। ये कहलाता है आपका लॉजिक बॉम्ब, क्योंकि एक लॉजिक पे काम करता है। आगे देखते हैं, ये लॉजिक बॉम्ब आपके कई प्रकार के होते हैं, कुछ किसी दिनांक पे एक्टिवेट होगा, कुछ किसी कंडीशन पे, मैं, मैं जो आपकी कंडीशन है जब वो हो जाएगी तब होगा, ठीक है। तो ये अलग-अलग टाइप के होते हैं। दुर्भावनापूर्ण तकनीक, ठीक है, यहाँ दुर्भावनापूर्ण तकनीक है जिसमें वेब का प्रयोग करने वाले यूजर से गोपनीय जानकारी प्रकट कराने में किया जाता है, जिसका प्रयोग यहाँ पे है ना, जिसका प्रयोग वेब का प्रयोग करने वाले यूजर से गोपनीय जानकारी प्रकट कराने में किया जाता है। Malicious technique use to trick web users into revealing confidential information. मान लीजिए आप वेबसाइट को यूज कर रहे हैं या वेब यूज कर रहे हैं, ब्राउजर यूज कर रहे हैं, उसमें क्या होगा कि ट्रिक किया जाएगा, सामने कुछ और दिखेगा आपको, कुछ और मतलब लगेगा कि नहीं सब सही चल रहा है, लेकिन बैकग्राउंड में कुछ और चल रहा होगा और उससे क्या होगा, आपकी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन निकाल ली जाएगी। ये कौन सा तकनीक कहलाता है? सलामी attack, logic bomb, click jacking, malware. ये है आपका क्लिक जैकिंग, ठीक है। आपने जैसे ही कुछ क्लिक किया, गलत क्लिक हो गया गलती से, तो आपकी इंफॉर्मेशन जो है वहाँ से जानी स्टार्ट हो गई। अब आप उसमें आप क्या करने लगे, अपनी जो भी इंफॉर्मेशन भरेंगे तो पता चला कहीं और जाने लग गई। तो ये हो गया क्लिक जैकिंग। अच्छा, बना किससे होता है? एक तो है क्लिक और एक है आपका हाई जैकिंग से।
ठीक है, हाई जैकिंग तो क्लिक जैकिंग हो गया आपका। ऐसे ही आपका जैकिंग वर्ड बहुत बार मिलेगा, तो याद रखिएगा ये आपका क्या है, शॉर्ट फॉर्म है हाई जैकिंग का। जैसे हम मालवेयर में, मालवेयर आपका किससे बना हुआ है, मैलिशियस सॉफ्टवेयर से, है ना। तो ये जो वेयर आप उठाते हैं ये किसका उठाते हैं, सॉफ्टवेयर का। ऐसे ही ये जैकिंग जो किसका है, ये आपके हाई जैकिंग का हम उठा लेते हैं छोटा सा, ठीक है। क्लिक जैकिंग, जैसे ही आप क्लिक करेंगे ब्राउजर में तो क्या होगा, यूजर गोपनीय जानकारी जो है वो किसी और को जाने लग जाएगी, ठीक है। चलिए, इसमें पासवर्ड लॉगिन डाटा का अंदाजा लगाकर ट्रायल एंड एरर का इस्तेमाल करके कंप्यूटर अथवा सर्वर को हैक किया जाता है। In this the computer और server is hacked by guessing the password, login data and using trial and error methods. मतलब उनको पता नहीं है एग्जैक्ट, लेकिन बहुत सारी मेथड से, मान लीजिए फिशिंग हो गया, हम बता चुके हैं फिशिंग क्या है, फिशिंग हो गया या और अदर मेथड से हमें क्या पता चल गया, थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन पता चल गई, तो हम उससे ट्रायल एंड एरर करेंगे आपका लॉगिन डेटा या पासवर्ड पता करने में, ठीक है। आपने देखा होगा कि बहुत सारी मूवीज में जब वो इनकोड कर रहे, मतलब हटा रहे होते हैं इंक्रिप्शन जो बहुत सारे साइबर वाले, तो वो अलग-अलग क्या करते हैं, trial and trial and error से पासवर्ड देखते हैं कि हाँ ये वाला सही है, ये सही नहीं है, अभी आपके पास एक मौका है, सारी वही चीज़ें, है ना। तो यहाँ पे क्या करते हैं हम, पासवर्ड लॉगिन जो है उसको ट्रायल एंड एरर मेथड से ओपन करने की कोशिश करते हैं। तो ये आपको कहलाता है ब्रूट फोर्स अटैक, ठीक है। Logic bomb, denial of service, सलामी, ये तीनों हम पढ़ चुके हैं। ये हो गया आपका brute force attack. Brute force क्या कहलाता है? ब्रूट फोर्स मतलब बहुत फोर्सफुली हम लगे हैं, है ना। फोर्स, यहाँ पे आप फोर्स याद कर लीजिएगा ट्रिक बनाने के लिए अपनी, कि फोर्स पे लगे हुए हैं बहुत फोर्स से, कि इतने सारे हमने ट्रायल एंड एरर पे चेक कर लिया, कोई पासवर्ड नहीं मतलब मैच कर रहा है, ठीक है। तो हम बहुत फोर्सफुली लगे हुए हैं सारे पासवर्ड ट्राई करने में। तो ये हो गया आपका ब्रूट फोर्स अटैक। ये क्या करता है, पासवर्ड लॉगिन और डेटा खोजने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रायल एंड एरर मेथड से, ठीक है। लॉजिक बॉम्ब मैंने अभी बताया आपको, जब एक लॉजिक मिल जाएगी उसको एक डेट पे या एक टाइम, जब टाइम होगा, एक कंडीशन मेट हो जाएगी, तो आपका वो कोड एक्टिव हो जाएगा और वो उसको जो काम दिया होगा प्री डिटरमाइंड काम, वो करना चालू कर देगा, ठीक है। फिर डिनायल ऑफ सर्विस अटैक मैंने इसको आपको बताया पहले कि डिनायल ऑफ सर्विस मतलब आपके कंप्यूटर सर्वर पे बहुत सारे ट्रैफिक ला देना, इतनी ट्रैफिक ला देना कि आपका जो सर्वर है वो क्या कर जाए, डाउन कर जाए या सर्वर क्रैश कर जाए। ये हुआ डिनायल ऑफ सर्विस। तो आपको फिर सर्विस नहीं मिलेगी, डिनायल हो जाएगा, डिनायल ऑफ सर्विस, ठीक है। सलामी अटैक अभी मैंने बताया, सलामी हम किसकी दे रहे हैं, एक दो रुपए की दे रहे हैं, मतलब बैंक। अच्छा, सलामी अटैक का बैंक से कोई कनेक्शन नहीं है, ठीक है, इसलिए मैं बार-बार आपको इशारा कर करके भी सलामी से बता रही हूँ, जिससे आपको याद रहे कि सलामी में हमने क्या पढ़ा था, बैंक से एक दो रुपए निकल रहे थे बहुत सारे लोगों के खाते से, ठीक है। तो मैं जो भी चीज़ करती हूँ, आप बस अ, मतलब ऐसे फालतू में नहीं करती हूँ, सारी चीज़ें आपकी ट्रिक से संबंधित होती हैं या किसी ना किसी लॉजिक से होती हैं, ठीक है। चलिए, उसको सबको ध्यान दिया करिए। आगे देखते हैं, ऐसा मालवेयर, मालवेयर मैं आपको बता चुकी हूँ, मैलिशियस सॉफ्टवेयर, जो आपका खराब सॉफ्टवेयर है उसकी बात कर रहे हैं, जो बिना यूजर को बताए सिस्टम में इंस्टॉल हो जाता है और उपयोगकर्ता की सारी जानकारी एकत्र करता रहता है, कहलाता है। Malware that gets installed in the system without informing the user. वैसे भी मालवेयर है तो बता के जाएगा नहीं, बिल्कुल आराम से चुपके से चला जाता है, ठीक है। And keeps collecting all the information of the user is called. एक तो मतलब आपका कोई खराब सॉफ्टवेयर है वो चला आया कंप्यूटर में आराम से, अभी यूजर को बिल्कुल कुछ नहीं पता है, और यूजर जो भी कर रहा है काम कंप्यूटर में वो सारी की सारी चीजें क्या कर रहा है, रिकॉर्ड कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे काम कौन करता है, कहीं गए दूसरे देश में और बिना किसी को पता लगाए सारी इंफॉर्मेशन लेते रहते हैं, देखते रहते हैं, ऐसे करते हैं आपके स्पाई, ठीक है, स्पाई करते हैं ना आपके जो जासूस होते हैं, तो सेम वैसा ही आपका इंग्लिश का वर्ड सीधे सीधे है स्पाई वेयर, और ये वेयर कहाँ से आया, सॉफ्टवेयर से, है ना, सॉफ्टवेयर का वेयर उठा लिया है। तो स्पाई वेयर जो है आपका क्या करेगा, जासूसी करेगा, आराम से आ जाएगा आपके कंप्यूटर में और सारी की सारी चीजें आप जो कर रहे होंगे, आपने कौन कौन से ब्राउजर ओपन किया, आपने कौन सा पासवर्ड कर, आ, मतलब उसमें फिल किया, सारी चीजें क्या करता रहेगा वो धीरे धीरे एकत्रित करता रहेगा, रिकॉर्ड करता रहेगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये है आपका स्पाईवेयर, जिसको हम जासूस भी कहते हैं ना, स्पाई मतलब जासूस। इन चीजों में आपके जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं उन्हें फायदा मिल जाएगा, क्योंकि इंग्लिश में सीधे सीधे होता है, है ना। स्पाईवेयर उनको पता है कि स्पाई जासूस को कह रहे हैं तो वो वही काम कर रहा है। हिंदी वालों को थोड़ा दिक्कत आ सकती है, तो बस आपको भी क्या है, स्पाई से याद करना है, जासूसी कर रहे हैं किसी की, ठीक है। तो सारा इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर रहे हैं बिना किसी को पता चले, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हो गया आपका ऐसा सॉफ्टवेयर जो किसी सिस्टम फाइल डाटा, किसी सिस्टम फाइल डाटा आदि को लॉक या इनक्रिप्ट कर देता है तथा वापस प्राप्त करने के लिए फिरौती की मांग करता है, कहलाता है। Software that locks and encrypt any system file data etcetera and demand ransom to get back it called, है ना। ये क्या कहलाता है, तो स्पाईवेयर, रैंसमवेयर, आपका डिनायल ऑफ सर्विस, ये डेनियल लिख गया है, डिनायल ऑफ सर्विस और ट्रोजन हॉर्स। इसका क्या याद रखना है आपको कि रैंसम वर्ड आ गया और यहाँ पे आपको रैंसमवेयर दिख भी रहा है, तो बस वही आंसर है आपका। रैंसम मतलब फिरौती, आपने देखा होगा एक टाइम पे बहुत ज़्यादा चल रहा था कि आपके कंप्यूटर लॉक हो जाएँगे और फिर कुछ भी ओपन नहीं होगा। उसमें सामने टाइमर चलता रहता है कि इतने टाइम में आपका पूरा का पूरा डेटा जो है वो खराब हो जाएगा। और आजकल बड़े अच्छे से लोग बिटकॉइन मांगते हैं जिससे आप उनको ट्रेस करना मुश्किल हो जाए, क्योंकि सब वर्चुअल होता है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, पूरा का पूरा सिस्टम लॉक कर दिया और वहाँ पे टाइमर चलता रहता है कि आप इतने टाइम में पेमेंट कीजिए, इतनी पेमेंट कीजिए, नहीं तो आपका पूरा डेटा खराब हो जाएगा और उस टाइम तक आप उस कंप्यूटर या सर्वर या उसमें कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। ये है आपका रैंसम वेयर, क्योंकि यहाँ क्या मांग रहे हैं, रैंसम, रैंसम मांग रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका रैंसम की डिमांड, इसलिए है आपका रैंसम वेयर, वेयर मतलब सॉफ्टवेयर, रैंसम सॉफ्टवेयर, ठीक है। चलिए, दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर, ये भी एक दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर का वह भाग जो किसी विशेष समय या दिनांक को सक्रिय होता है। यहाँ पे हम सिर्फ एक चीज की बात कर रहे हैं, समय या दिनांक, है ना। यहाँ पे या तो कोई टाइम पे हो या किसी डेट पे हो, तो ये क्या कहलाता है, a piece of malicious software that becomes active at a particular time और डेट is called Den. ये हर जगह डेनियल है आपका ये, ठीक है। ये डिनायल ऑफ सर्विस है, ये, अ, ट्रांसलेशन में थोड़ा सा ऑटो करेक्ट हो गया है। डिनायल ऑफ सर्विस अटैक है, Trojan horse, time bomb, सलामी अटैक। ये याद रखिएगा, ये है आपका टाइम बॉम्ब, ठीक है। टाइम बॉम्ब मतलब एक टाइम आ जाएगा तब ये बॉम्ब फटेगा। लॉजिक बॉम्ब क्या था, जब वो लॉजिक आ जाएगा, लॉजिक जो भी था उसका, चाहे वो टाइम से रिलेटेड हो चाहे किसी और से रिलेटेड, जब भी वो लॉजिक आ जाएगा वो बॉम्ब फटेगा। ऐसे ही टाइम बॉम्ब का क्या है, जब वो टाइम आ जाएगा, वो डेट आ जाएगी, तब वो बॉम्ब फट जाएगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल आपके, अ, वर्ड में ही छुपा हुआ है। रैंसम वेयर जहाँ पे फिरौती मांग रहे हैं, स्पाई वेयर जहाँ पे जासूसी कर रहे हैं, वर्ड में ही छुपा है कि वो काम क्या करेंगे, ठीक है। और सारे के सारे आपके मैलिशियस सॉफ्टवेयर हैं, खराब सॉफ्टवेयर जो कि डेटा निकालने में या गलत चीजों के लिए यूज हो रहे हैं, ठीक है। सारे के सारे आपके आएँगे साइबर अटैक में। फिर किसी सॉफ्टवेयर में मौजूद कमियों को दूर करने के लिए कंपनी द्वारा जारी किए गए छोटे-छोटे सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। Small pieces of software releases by a company to overcome the shortcomings present in any software are called. जैसे सॉफ्टवेयर लॉन्च कर दिया, फिर थोड़े टाइम बाद वो रिसर्च चलती रही, फिर पता चला कि यार थोड़ा सा दिक्कत है सॉफ्टवेयर में, तो फिर कंपनी ने फिर थोड़े-थोड़े और सॉफ्टवेयर ऐड कर दिए उसी के लिए कि आप ऐसा कर लो तो आपका सॉफ्टवेयर और अच्छा हो जाएगा। एंटीवायरस, फायरवॉल, पैच, मालवेयर, तो ये आपका कहलाता है पैच, ठीक है। तो क्या करती है, छोटे-छोटे पैचेस, छोटे-छोटे सॉफ्टवेयर लॉन्च करती रहती है। आपको भी पता है आपका सिस्टम पूरा पूरा अपडेट होता है, है ना, अपडेट करना पड़ता है आपको कुछ टाइम बाद जो भी आपके, अ, एप्लीकेशन वगैरह होते हैं। तो ये क्या है, छोटे-छोटे सॉफ्टवेयर लॉन्च करती रहती है, जिससे आपका ओवरऑल जो सॉफ्टवेयर है, जैसे मान लीजिए व्हाट्सएप है, वो आराम से चलता रहे, ठीक है। ये कहलाता है आपका पैच, याद रखिएगा।
कंप्यूटर का नेटवर्क सिक्योरिटी सिस्टम जो अनाधिकृत प्रवेश को रोकता है और नेटवर्क पर ट्रैफिक को फिल्टर करता है। सबसे पहले ध्यान देना है कुछ शब्दों में, वहीं से आप समझ जाएंगे। The network security system, network security system है of a computer that prevents unauthorised entry and unauthorised entry को प्रिवेंट करता है और फिल्टर करता है traffic on the network is called. तो ये आपका denial of service, antivirus, firewall और कैप्चा याद रखिएगा, ये है आपका फायरवॉल। फायरवॉल का क्या काम रहता है? सबसे पहले तो ये कि ये नेटवर्क सिक्योरिटी सिस्टम है आपका फायरवॉल, ठीक है, नेटवर्क को सिक्योरिटी देता है, ट्रैफिक को फिल्टर करता है, जो भी ट्रैफिक आ रहा है उसको फिल्टर करता है कि कौन सा आने देना है कौन सा नहीं आने देना है। और जो अनाधिकृत प्रवेश है, मतलब जितने भी आपके हैकर वगैरह हैं वो अनाधिकृत प्रवेश ही तो करते हैं, तो अनाधिकृत प्रवेश जो है उसको रोकता है आपका फायरवॉल, ठीक है। और हैकर फिर नई नई तकनीक निकाल लेते हैं हैकिंग की, लेकिन ये आपका जो फायरवॉल है इसका काम याद रखिएगा, ये है फिल्टर करेगा ट्रैफिक, सिक्योरिटी सिस्टम है नेटवर्क का और अनाधिकृत प्रवेश को रोकता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो मालवेयर, मालवेयर का पता लगाने, उसे रोकने और हटाने का कार्य करता है कहलाता है। Software that detect, prevents and remove malware is called. पहले तो उसको डिटेक्ट करेगा, ठीक है, पहले हमने क्या लिया, पता लगाया कि है कि नहीं है, फिर उसको क्या करेगा, रोकेगा कि और बढ़ने नहीं पाए, और जिस जितने एरिया में उसने खराब कर दिया होगा उसको क्या करेगा, फिर से हटाने का काम करेगा, ठीक है। तो ये कौन कहला, कहलाएगा आपका फायरवॉल, एंटीवायरस, मालवेयर और स्पाईवेयर, ये आपको पता ही है, ये कहलाएगा आपका एंटीवायरस। वायरस को हटाने का काम करेगा आपका एंटीवायरस, ठीक है। ये हो गया एंटीवायरस, वायरस का एंटी है, एंटी चलती रहती है इसकी वायरस से, इसलिए वायरस को हटाने का काम करता है। जितने भी आपके खराब, अ, सॉफ्टवेयर है, मैलिशियस सॉफ्टवेयर आपके हैं, सबको क्या करेगा, पता लगाएगा, उसे हटाएगा और उसे रोकेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका सॉफ्टवेयर। फायरवॉल मैंने बताया नेटवर्क सिक्योरिटी सिस्टम है जो ट्रैफिक को कंट्रोल करता है, ठीक है। मालवेयर में बता चुके हैं, स्पाईवेयर आपका जासूसी सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर सिस्टम में ऐसा हेरफेर जिसमें उपयोगकर्ताओं को दुर्भावनापूर्ण वेबसाइट की ओर पुनर्निर्देशित करने के लिए डीएनएस रिकॉर्ड में हेरफेर किया जाता है कहलाता है। Computer system manipulation that involves manipulating DNS record. अगर आपको डीएनएस पता होगा तो आराम से जान जाएंगे, ये है आपका domain name system. Domain name system क्या है, जब आप ब्राउज कर रहे होंगे तो वहां पे डोमेन नेम सिस्टम रहता है ना, पूरा का पूरा डोमेन नेम, वो है डीएनएस रिकॉर्ड।
To redirect user to a malicious website is called, मतलब डीएनएस ही चेंज कर लिया, उसकी वजह से आप दूसरे वेबसाइट पे चले गए, ठीक है, डोमेन नेम ही चेंज कर दिया, तो ये है आपका denial of service, protocol attack, DNS spoofing, directory attack. ये याद रखिएगा, डीएनएस इसमें लगा हुआ है तो आप इसी पे जाएँगे, तुक्का भी मारेंगे तो भी इसी पे जाएँगे। डीएनएस स्पूफिंग, डीएनएस स्पूफिंग मतलब क्या हो गया आपका कि जो आपका डोमेन नेम सिस्टम है, स्पूफिंग मैंने आपको बताया है छलावा, थोड़ा सा दिखता कुछ और है होता कुछ और है, ऐसा टाइप का, तो स्पूफिंग मतलब छलावा है। डीएनएस आपका दिख कुछ और रहा है लेकिन आपको ले किसी और वेबसाइट पे जाएगा, ठीक है, तो ये हो गया आपका डीएनएस रिकॉर्ड में हेरफेर। आगे देखते हैं, की स्ट्रोक सहित कंप्यूटर के रियल टाइम गतिविधियों को रिकॉर्ड करने के लिए मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर कहलाता है। Monitoring software use to record real time computer activity including key strokes is called. यहाँ पे याद रखिएगा जो मेन आपका, अ, शब्द है जो आपको याद रखना है या ध्यान देना है, ये है आपका की स्ट्रोक। की मतलब आपकी कीबोर्ड वाली की स्ट्रोक, जैसे ही आप की स्ट्रोक करते हैं वो क्या करता है, सारी गतिविधियों को रिकॉर्ड करता है। इंजेक्शन अटैक, की लॉगर, आपका सेशन हाईजैकिंग, डायरेक्टरी अटैक, ये है आपका की लॉगर, ठीक है, की लॉगर ये क्या कर रहा है, की लॉगर आपका, आप जितने भी मतलब कीबोर्ड में कोई भी अगर बटन आप क्या कर रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं, कोई भी बटन प्रेस कर रहे हैं तो सारी की सारी क्या कर रहा है, रिकॉर्ड कर रहा है कि आप प्रेस कौन कौन सी बटन कर रहे हैं। उसके साथ साथ क्या हो रहा है, रियल टाइम गतिविधियाँ जो हैं कंप्यूटर की वो भी रिकॉर्ड हो रही हैं। तो ये हो गया आपका की लॉगर। की लॉगर में क्या करते हैं, वेट करते रहते हैं, आपने पासवर्ड जैसे ही टाइप किया तो उन्हें पता चल गया, क्योंकि जितनी भी आपकी कीज हैं वो जो भी प्रेस कर रही हैं, की लॉग कर रही हैं, वो सब रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका की लॉगर। याद रखिएगा स्पाईवेयर जो है वो सॉफ्टवेयर हो गया आपका, की लॉगर जो है वो भी आपको क्या कर रहा है, कीबोर्ड जो है ना उसमें आप जो जो भी प्रेस करेंगे बटन वो सब रिकॉर्ड कर रहा है, ठीक है। चलिए, क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग के लिए किसी दूसरे व्यक्ति के कंप्यूटर, हार्डवेयर एवं खनन संसाधनों का उपयोग करना किस साइबर अपराध में आता है? Using another person's computer, hardware and mining resources for mining crypto currency comes under which cyber crime. ये सब आपके साइबर क्राइम है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, दूसरे के रिसोर्सेज का यूज कर रहे हैं, है ना, बिना उसको पता लगाए, उसको मतलब पता नहीं चल रहा है कि वो कर भी रहे हैं, हम बस हम इनडायरेक्टली यूज कर रहे हैं उसका रिसोर्सेज, उसका डेटा और उसका हार्डवेयर, सारी चीजें, ठीक है। तो ये है आपका crypto mining, crypto jacking, directory attack, injection attack. याद रखिएगा ये है आपका क्रिप्टो जैकिंग।
मैंने बताया आपका जो जैकिंग वर्ड है वो आता है किससे? हाईजैकिंग से। तो क्रिप्टो जैकिंग मतलब क्रिप्टो हाईजैकिंग। क्रिप्टो माइनिंग कर रहे हैं लेकिन हम किसी और के रिसोर्सेज का यूज कर रहे हैं, तो ये हो गया क्रिप्टो हाईजैकिंग। ठीक है, क्रिप्टो माइनिंग मतलब आप क्रिप्टो करेंसी बनाने के लिए जो भी पूरी प्रक्रिया रहती है, माइनिंग रहती है बिटकॉइन वाली, वो कर रहे हैं। ठीक है, क्रिप्टो जैकिंग मतलब ये आपका क्रिप्टो के लिए हम हाईजैक कर रहे हैं किसी और का। जितने भी ये शब्द हैं आप अभी सुन रहे हैं पहली पहली बार, इसको कम से कम एक दो बार जरूर पढ़िएगा, नहीं तो कहीं पे ये सारे नाम लिख लीजिएगा। अभी आपको इजी लग रहा है स्पाईवेयर, रैंसमवेयर, लेकिन अगर जो मैंने ये डेफिनेशन लिख रखी है इसमें थोड़ा भी ऊपर नीचे होता है और आप जैसे दो लाइन में या तीन लाइन में क्वेश्चन बन के आ रहा है, उस क्वेश्चन को आप नहीं समझ पाए, आप नहीं समझ पाए कि उनमें से ना एक जो शब्द था जो नोटिस करना था वो आप नहीं कर पाए, तो आपको पता भी नहीं चलेगा ऑप्शन क्या होगा। इसलिए इन सारे शब्दों को आप एक साथ रखिएगा। जो लास्ट लेक्चर में हो चुके हैं वो phishing, Trojan horse, denial of service, social engineering, इसके अलावा जो हम आज पढ़ रहे हैं, चाहे वो आपका की लॉगर हो, चाहे वो आपका क्रिप्टो जैकिंग हो, सारी चीज़ें एक पेज में लिख के आप अपने जहाँ पे पढ़ते हैं वहाँ पे चिपका लीजिएगा, जिससे एक दो बार ये नाम आप ज़रूर मतलब अपने दिमाग में घुमाएं। ठीक है, ये पहली पहली बार में सारी चीज़ें आपको अभी लग रहा होगा लेकिन बहुत लंबे टाइम तक नहीं टिकी रहती। सलामी अटैक क्या है, फिर ब्रूट फोर्स अटैक क्या है, ये आपके छोटे छोटे शब्द है ना, यही फिर कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे मेन एग्जामिनेशन हॉल में। किसी संस्था के सबसे महत्वपूर्ण लोगों की संवेदनशील जानकारी चुराकर उनसे फिरौती की मांग किस साइबर अपराध में आती है? Stealing sensitive information of most important people of an organization and demanding ransom from them comes under which cyber crime? सबसे पहले तो मेन जो ऑर्गेनाइजेशन के टॉप पे हैं लोग, है ना, जैसे मान लीजिए आपका एमडी हो गया, सीईओ हो गया, उससे क्या किया, या उसके थोड़ा नीचे भी और मान ले मैनेजर हो गया, उससे हमने क्या किया, संवेदनशील जानकारी ले ली। अब बोल रहे हैं कि भाई पता तो चल ही गया, ऐसा करो तुम इतना रैंसम दे दो, इतनी फिरौती दे दो, तो हम किसी को नहीं बताएंगे या हम ये इंफॉर्मेशन लीक नहीं करेंगे। तो ये किस साइबर क्राइम में आता है? Middle in man in the middle attack, whale phishing attack, file inclusion attack, directory attack. ये याद रखिएगा, ये है आपका व्हेल फिशिंग। व्हेल जो है ये आपकी व्हेल मछली वाली है। मैंने आपको बताया है कि व्हेल फिशिंग जो आपका फिशिंग है वो आपको किससे रिलेट करना है, जो हम मछली पकड़ते हैं। मतलब हमने जैसे ही चारा डाला कुछ भी तो मछली को लगा कि कुछ आ, मतलब खाने की चीज आई, लेकिन उससे हम क्या कर रहे हैं, हम मछली को पकड़ लेंगे। ऐसे ही आप याद रखिए व्हेल फिशिंग जो है, व्हेल फिशिंग, व्हेल मतलब आपकी व्हेल सबसे बड़ी मछली होती है, तो ऑर्गेनाइजेशन के जो टॉप में है, जिनके पास सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, हम उनको टारगेट कर रहे हैं कि अगर उनके हाथ से कोई इंफॉर्मेशन लीक होती है तो उन्हें डर रहेगा, तभी तो वो पैसे देंगे, है ना। अगर छोटी मोटी इंफॉर्मेशन है तो जो एम्प्लॉयर है, छोटे वा, नीचे वाले एम्प्लॉय हैं, उन्हें कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है भाई ले जाओ, कोई मतलब नहीं है हमें।
तो ये कहलाता है आपका वेल। वेल से रिलेटेड, वेल से कैसे रिलेट करना है आपको कि वेल सबसे बड़ी मछली है, तो जो ऑर्गेनाइजेशन है आपका, ऑर्गेनाइजेशन के जो टॉप में है, है ना, टॉप में जो लोग होते हैं उनसे सेंसिटिव इंफॉर्मेशन हम निकाल रहे हैं, ठीक है, इसलिए हो गया वेल फिशिंग अटैक, और फिशिंग के मेथड से निकाल रहे हैं। उपयोगकर्ता के वेबसाइट पंजीकरण को सुरक्षित बनाने के लिए एक कोड जो मनुष्य और मशीन के बीच अंतर करने के लिए उपयोग किया जाता है कहलाता है। A code that is used to differentiate between man and machine to make a user website registration secure is. जब आप किसी वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करते हैं तो वहां पे आपको क्या देखने को मिलता है जो बताता है कि मनुष्य और मशीन में अंतर हो रहा है। ये U R L, D N S system, captcha, cookie, ये है आपका कैप्चा, ठीक है। आपको पता है आपको कैप्चा फिल करना रहता है हर जगह पे, कैप्चा फिल करिए, कैप्चा फिल करिए। वो क्या है, वो मशीन और जो आपका मानव है उसमें अंतर कर रहा है, जिसके वजह से आपका जो वेबसाइट रजिस्ट्रेशन है वो सिक्योर हो सके, ठीक है। आगे देखते हैं, ऐसी व्यवस्था जिसके द्वारा नेटवर्क में डेटा को इनक्रिप्ट करके दूसरी जगह पर सुरक्षा के साथ भेजा जाता है कहलाता है। A system by which data is encrypted in the network and sent securely to another place is called. हमने क्या किया, इनक्रिप्ट कर दिया डेटा को और फिर भेज दिया सिक्योरली कहीं और पे, ठीक है। क्या कहलाता है, crypto currency, cryptography, cryptojacking, firewall. ये है आपका क्रिप्टोग्राफी, ठीक है, क्रिप्टोग्राफी जिसमें हम क्या कर रहे हैं, जब यहां से हम डेटा भेजेंगे, हम कोई भी यहाँ पे क्या कर रहे हैं, डेटा भेज रहे हैं, तो उसको हम इनक्रिप्ट करके भेज रहे हैं, इनक्रिप्ट, ठीक है। फिर जब डेटा इसके पास पहुंचेगा, जो भी है दूसरे साइड में, उसके पास जब डेटा पहुंचा तो हम फिर क्या करेंगे, उसको फिर से डीक्रिप्ट करेंगे। तो इनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट ये किस, ये सब क्या कहलाता है आपका क्रिप्टोग्राफी। अभी हमने पढ़ा था क्रिप्टो जैकिंग, है ना, क्रिप्टो माइनिंग, क्रिप्टो करेंसी, सब में डिफरेंस आप याद रखिएगा, है ना, मिक्स नहीं हो जाए जब आप दो तीन ऑप्शन देखें क्रिप्टो क्रिप्टो के। ये हो गया आपका क्रिप्टोग्राफी, है ना, ग्राफी से रिलेटेड है, ग्राफी। क्रिप्टो जैकिंग में हाई जैकिंग का जैकिंग वर्ड आ रहा था, ठीक है, तो हम क्या कर रहे थे क्रिप्टो माइनिंग के लिए, क्रिप्टो करेंसी माइनिंग के लिए हम क्या कर रहे थे, हाईजैक कर रहे थे किसी और के रिसोर्सेस, ठीक है। तो याद रखिएगा फायरवॉल क्या हो गया आपका सिक्योरिटी सिस्टम है नेटवर्क का। आगे देखते हैं, ऐसा साइबर अपराध जिसमें कोई व्यक्ति किसी और की पहचान की नकल करता है और पीड़ित के नाम पे साइबर अपराध को अंजाम देने के लिए वैध स्रोतों का उपयोग करता है, कहलाता है। Cyber crime in which a person copy someone else's identity Uses legitimate sources to commit cyber crime in the name of victim is called. आपने बहुत सारी मूवीज में देखा होगा या वेब सीरीज वगैरह में कि पर्सन कोई गया और उसने या फिर इनडायरेक्टली क्या की बात कर करके कर करके उसका कार्ड ले लिया, कार्ड नंबर ले लिया या धोखे से चोरी कर लिया और जाके फिर काम ऐसे किया जैसे कि जो पर्सन है दूसरा वाला उसने ही किया हो। फिर लास्ट में क्या होता है, नाम उसी का लगता है। जैसे बैंक वैंक चोरी में हमने अगर मूवीज देखी होगी बैंक चोरी वाली, उसमें भी क्या करते हैं, कार्ड उठाते हैं, फिर कार्ड उसको धीरे से उसके पास रख देते हैं और पूरी चोरी हो जाती है और ऐसा लगता है कि कुछ हुआ ही नहीं था। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्या कहलाता है, ये है आपका छद्मवेशी हमला। ठीक है, छद्म है, वो लगता सही है लेकिन छद्म है, इसको बोलते हैं मास्करेडिंग अटैक। ठीक है, अटैक ये याद रखिएगा, ये कहते हैं इंग्लिश में मास्करेडिंग अटैक। और छद्मवेशी, छद्म है मतलब लगता है कि किसी और ने किया है, लेकिन क्या किया होता है, मेन जो आपका आ, साइबर अपराधी है उसने किया होता है, वो सारी इंफॉर्मेशन उससे लेके, इंफॉर्मेशन कैसे भी ले सकता है, मान लीजिए फिशिंग तरीके से ले लिया, मतलब उसको दिखाया कुछ और, बात करने के तरीके से, सोशल इंजीनियरिंग से उससे कोई इंफॉर्मेशन निकाल ली और उसके नाम से अपराध कर दिया। ठीक है, तो ये हो गया आपका छद्मवेशी हमला। आगे देखते हैं। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। ये आपके सारे जितने भी साइबर सिक्योरिटी या मालवेयर से संबंधित छोटे-छोटे आपके टॉपिक थे वो मैंने सब सारे के सारे कंप्लीट करवा दिए हैं। अच्छा, ये इसमें मैंने और ज़्यादा लंबा करने के लिए इसलिए भी नहीं ऐड किया कुछ भी, क्योंकि ये आपका पूरा एक टॉपिक है जो कि साइबर सिक्योरिटी से आता है, जैसे वायरस, मालवेयर आप जो भी पढ़ते हैं उससे संबंधित आएगा। तो सारा का सारा आपके दो लेक्चर में अच्छे से कंप्लीट हो गया है। पूरा आप शुरू से लेके लास्ट तक अच्छे से देखें। जो नाम है सलामी अटैक, ब्रूट फोर्स अटैक है ना, क्रिप्टोग्राफी, क्रिप्टो जैकिंग, ये सारी चीज़ें आप एक बार अच्छे से ज़रूर देखें। उसके अलावा हमने ट्रोजन हॉर्स पढ़ा है, डिनाइल ऑफ सर्विस पढ़ा है। एक क्वेश्चन आपको वहां से देखने के लिए मिल जाएगा और वही एक क्वेश्चन आपको पता है कितना इंपॉर्टेंट है जब आपका टारगेट 80 नंबर हो। ठीक है, तो चलिए आराम से एक बार रिवीजन कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए जिससे मुझे मोटिवेशन ज़्यादा से ज़्यादा मिले। मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, पढ़ते रहिए।